नमस्कार दोस्तों मैं अंकित्वी सुकर्मा आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डीवी अनलाइन शरी में स्वागत करता हूँ दोस्तों हर रोज की तरह हमने आज फिर से आररवी एंटीपीशी के 11 अपरेल 2016 के सेकंड सिप्ट का पेपर लेके आए हुए हैं इसमें जितने भी दोस्तों मैत की कुषिन आई हुए होंगे उन सभी मैत की कुषिनों का हम लोग हल करना सीखेंगे तो दोस्तों अगर आप अपनी आरवी एंटीपीशी और अर एररसी ग्रूप डी की तयारी को और मजबूती देना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारे इस सीरीज से जुणना बिलकुल मत भूलिएगा और हाँ दोस्तों अगर आपको ये सीरीज जी पसंद आ रहे थो आप हमारे वेडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों में जाधा जधा सेर करिएगा और दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सस्क्राइबर बेल गंटे जरूर दबाईएगा तो दोस्तों अगर आप कि और भी कोई क्योरी हो तो दोस्तों आप हमारे अपने टेलीग्राम गुरूप और वाट्क्साब गुड़ूप से हल करना है तो यहां भी दिया गया पांच बटे 28 और यह भाग के सिंबल को डिवाइट का सिंबल में करते हैं और 35 बटे 28 यह नहीं संख्यां को उल्टा करके लिख लेते हैं और यहां पे दोस्तों 112 बटे हमारा 20 हो जाएगा दोस्तों यह 5 से हमारा कट रहा तो हमने नेट कुशन दोस्तों हमारा यह रहा इस कुशन में दिया गया है दोस्तों 19 मिनिट का टेली फॉन बिल 13 रुपई है 15 मिनिट का पचास सेकंड 15 मिनिट 50 सेकंड का बिल कितने रुपई होगा दसमलाओ के एक इस्थान तक हमको एंसर निकालना है तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया है 19 मिनिट का बिल दिया गया है दोस्तों 13 रुपई दिया गया है तो दोस्तों गर हम यहाँ पर एक मिनिट का बिल निकालें तो एक मीनिट का बिल हमारा हो जाएगा दोस्तों तेरा बटे 19 हो जाएगा तो इतना रुपिया हो गया दोस्तों अब अगर दोस्तों इसी में हम अगर सेकेंड का निकाल लें दोस्तों ये हो गया दोस्तों हमारा तो अगर दोस्तों इसको हम 60 seconds लिखके कर दिया तो यह 13 बटे हमारा 19 था दोस्तों अगर हम 1 second का निकालें तो दोस्तों यहां पर 13 बटे 19 और multiply यहां पर हमारा हो जाएगा हर में दोस्तों यहां पर 60 हो जाएगा अब अगर दोस्तों इसका हम 50 seconds के निकाल दे तो 50 के हम 2 even multiply कर देंगे तो दोस्तों यहां से हमारा आ गया 50 seconds का तो 50 seconds का दोस्तों हमारा आ गया ये 0 से हमने ये 0 कैंसल कर दिया और 13、、oga 65 आ गया और 1910 चक्का 114 आ गया दोस्तों तो 50 सिकन्ड के दोस्तों इतना रुपीय आ गया और एक मिनट का हम कुछ ते न दीआ गया था तो हमें 50 सिकन्ड के रुपीया थे निका लिया दोस्तों 15 मिनिट का हम और निकालें जब एक मिनिट मां 13 बटे 19 रुपी हमें लगता है तो दोस्तों अगर यहां से हम निकालें तो यहां से अगर दोस्तों 15 मिनिट का निकालें तो दोनों साइट में 15 का मल्टिप्लाई कर देंगे अब दोस्तों अब जब 15 और 13 का मल्टिप्लाइ करेंगे दोस्तों 15 ती 45 की 5 हो जाएगा कहरे हुआ 4 15 करना 15 4 19 दोस्तों 1595 ब्या जाएगा बटे 19 तो दोस्तों ये हमारा आ गया 15 मिनट की वैलू आ गई 15 मिनट में इतना रुपया लगता है अब क्या करें दोस्तों 15 मिनट की इतना आया 50 सेकंड की हमारी वैलू ये दी गई है तो अब हम इन दोनों वैलू को दोस्तों आड कर दें अब अगर हम इन दोनों वैलू को आड करेंगो दोस्तों तो ये हमारा 15 मिनट प्लस 50 सेकंड का इनको जब आड कर देंगे दोस्तों, एक सो पंचानमी बटे 19 हो जाएगा, आइए दोस्तों, हमारा 65 बटे हो जाएगा, हमारा 114, फाइनली दोस्तों, हमारा 114 यहां से हमारा LCM आ जाएगा, तो 196 का 114, तो 6 का यहां भी मल्टिप्लाइज जब करेंगो, दोस्तों, 6, 5, 6, 30, और 6, नएक, 54, यहां जाएगा, तो अब दोस्तों, गर इन सबको हम आइड करेंगे, तो finally हमारा आ जाएगा 1235, बटे हमारा 114, दोस्तों, जो इसका इसमें डिवायड देंगे, तो यह आ जाएगा, finally हमारा 10.8 आ जाएगा, दोस्तों, तो इसका option number, और दोस्तों हमारा A right हो जाएगा option number हमारा A 10 point एड दिया गया है तो दोस्तों 15 minute 50 second वसको बिल कितना रुपया पे करना पड़ेगा 10 रुपया 80 पैसे पे करना पड़ेगा next question दोस्तों हमारा ये रहा यहाँ पे दोस्तों question में दिया गया है एक वस्त को 2% तथा 12% के लाव में बेशने पर विक्रे मूल में 3 रुपया का अंतर है तो दोनों विक्रे मूलियों का अनुपात ग्याद करना है दोस्तों हमको तो दोस्तों यहाँ पे अब इस प्रकार question करने के लिए यह जो विक्रे मूल में 3 रुपया का अंतर दिया गया है इसका एक प्रकार से दोस्तों में कोई यूज नहीं है यहाँ पे 2% और 12% का हमें लाव हो रहा है तो दोस्तों 2% का लाव होने पे तो 102 हो जाएगा और 12% लाव होने पे तो 112 हो जाएगा अब बस दोस्तों इसी को हम सिंप्लिफाई करके अनपाथ निकाल लेंगे दो पंचे दस दो एक अनम दो और ये दो पंचे दस दो चमबारा तो फाइनली हमारा आ गया एक क्यावन अनपाथ चपपनापसन नमबर दोस्तों इसका एराइट हो जाएगा निकालनी होती है तो सबसे पहले क्या करते हैं इस सिरीज को एसेंडिंग और डिसेंडिंग आडर में रख देते हैं तो दोस्तों अगर इसको हम एसेंडिंग आडर में रखें एसेंडिंग आडर बोले दोस्तों तो आरो ही क्रम आरोही क्रम में रखे हैं तो आरोही क्रम यह होता दोस्तों सबसे चोटा फिर उससे बढ़ा फिर उससे बढ़ा यानि छोटे से बढ़े क्यों चलेंगे से फिर दोस्तों मरा five है उसके बाद हमारा सब्हुश्व 7 के बाद दोस्तों तेन है अब दोस्तों मध्धिका निकालने के लिए क्या करते हैं इसमें देखते हैं कितने पत्ध हैं तो तीन दू पांचिस आ ceux as हमें डोस्तों दस इन दोनों का योग करके दोस्तों क्या करेंगा न utmost 21 रुपए को एक अनुपात, तीन अनुपात, शेन पात, साथ के अनुपात में भाज़ित किया, तो उनके संबन्धित अनुपात में रुपए हैं, तो दोस्तों इन सभी का योग करके हम 221 को इकुल करते हैं, तो 6, 3, 9, 1, 10, 7, 17, 17 बराबर दोस्तों कितना दिया गया है, 221, हो जाएगा, 6 बराबर 78 हो जाएगा, और 7 बराबर हो जाएगा, 91 हो जाएगा, दोस्तों ये वैलू हमारी कहा मैच कर रही है, आफसर नमबर 13, 49, 78, 91, आफसर नमबर दोस्तों C मैच कर रहा है, चार आदमी एक छोटे घर को 12 दिनों बना सकते हैं, तो 6 आदमी उसी घर को ब बना पाएंगे, इस काफसर नमबर B-right हो जाएगा, नेस्ट कोईशन दोस्तों मारा ये रहा, अलीना ने 650 रुपए 6% के साधान ब्याज की वर्सिक दर से लिए, चार वर्स बाद उसे कितनी धंगास अदा करनी होगी, तो दोस्तों साधान ब्याज यहां बताये गया है, त हाँ पे दर दी गई है, 6% दोस्तों समय दिया गया है, चार वर्स बटे क्या कर देंगे 100, तो यह हमारा SI निकल के आ जाएगा दोस्तों, तो अब अगर दोस्तों ये 0 हमने ये 0 कैंसिल कर दिया, और ये दोस्तों कर मल्टिप्लाई कर दें हम, तो 4 पंचे 20 की 0 कह रही हुआ 22, 24, 24, 26, मल्टिप्लाई भी 6 करना बांकि है दोस्तों, बटे हमारा 10, ये 0, 3, 0 कैंसिल हो गया, 26 में अगर हम दोस्तों 6 का मल्टिप्लाई कर दें, तो 156 हो जाएगा दोस्तों, तो यहां पे हमने रख दिया 156, अब जब 156 आ गया दोस्तों, तो अब हमारा पूशा गया ह कितनी राष्च अदा करनी पड़ेगे, इतना तो ब्याज हो गया, और राष्च कितनी 650 थी, उधार लिया था, और 156 ये, तो दोस्तों भी इसको अगर हम एड़ कर दें, तो 6, 5, 5, 10, 6, 7, 8, 806 रुपिया उसको अदा करना पड़ेगा, आपसन नंबर सी राइट हो इदने में और बेंशने में 8% कम तोलता है, तो 8% के परकास धोका देता है, तो दोस्तों से कुल्याफ ग्याद करना, दोस्तों, इस परकास खुश्च करने के लिए हम जानते हैं, A प्लस B और यहाँ पे A इंटु B अपान का 100, ये फार्म लगा देते हैं, दोस्तों, हमारा एंसर आ जाएगा तो दो बार 88% खरीदने और बेंशने में तो कहरा दोखा कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पे हमारा 8 8 और दोस्तों फिर यहाँ पे प्लस 8 multiply 8 अपान दोस्तों 100 हो जाएगा अब अगर दोस्तों इसको महल करें तो 8 816 हो जाएगा प्लस यह 64 आएगा और दोंक बाद हमारा दसमर रख देंगे दोस्तों 16.64 आ जाएगा हमारा एंसर तो इसका दूस्तों आपसर नंबर बी राइट हो जाएगा next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा ये रहा इसकी value निकालनी है दोस्तों तो यहाँ पे हम क्या करेंगे इसमें यहाँ पे आ जाएगा एक हज यार x इधर minus 6 plus इधर 5 आएगा तो minus 1 बचेगा तो दोस्तों x बराबर minus 1 बटे 1000 तो option number दोस्तों से क्या right हो जाएगा option number हमारा be right हो जाएगा next question दोस्तों हमारा ये रहा दोस्तों इसका multiply करना है तो अगर 2.31 में हम multiply करें 0.34 का तो 4 1 जा 4 4 3 4 12 4 2 जा 8 1 9 हो जाएगा अब 3 का multiply करें 3 1 जा 3 3 3 4 9 3 2 जा 6 अब दोस्तों अब इसका हम आइड कर दें 4 3 2 5 9 9 8 10 और 6 1 7 तो दोस्तों हम 4 अंग बाद दसमल रख देंगे तो जहां पर दसमल रखा जाएगा दोस्तों 0.7854 7854 दोस्तों option number इसका be right हो जाएगा तो next question देख दोस्तों next question हमारा ये रहा आंकणों का माधनिकालना है दोस्तों माधनिकालने की तरीका क्या होता सभी पदों का योग बटे पदों की संख्या यानी की average निकालना है दोस्तों तो अगर दोस्तों उस सबकों add कर दें तो ये हो गया दोस्तों 6 4 10 9 19 19 3 22 हो गया 22 और 9 31 31 9, 44 42 हो जाएगा दोस्तों 42 बटे दोस्तों हमारे संख्या कितनी है साथ हैं तो साथ च्छंग दोस्तों फाइनली एवरेज हमारा कितना आगया है नी माध्धी कितना आगया च्छै च्छै सते 42 होता दोस्तों तो 7-6-2-6-2-6 आएगा इसका आपसर नमबर इसका भी राइट हो जाएगा नेस्ट कुशन देखते हैं दोस्तों नेस्ट कुशन हमारा ये हो गया दो संख्याओं का अनपा इतना है एच-सी-एफ इतना है तो LCM गयाद करना है तो LCM निकालने का तरीका आपको बता दूँ इन दोनों संख्याओं का गुणा करके इस HCF में मल्टिप्लाई कर देते हैं यही हमारा LCM हो जाता तो 4-5-20 हो गया दोस्तों 20 मल्टिप्लाई 13 तो दोस्तों कितना आ जाएगा 260 इसका हमारा राइट आइंसर हो जाएगा नेस्ट कुशन दोस्तों हमारा ये रहा बहुत ही स 2X2 हो जाएगा 5-2 कितना हो जाएगा दोस्तों प्लस का 7X हो जाएगा तो दोस्तों यहां पर माइनस 2X2 प्लस का 7X आपसर नमर इसका डी राइट हो जाएगा नेस्ट कर्शन दोस्तों हमारा ये रहा अच्छर एक बस 15% के हानी पर इतने रुपएं बेचता है उसे 15% ही है दोस्तों तीigue 85 helps अब अगर डूस्तों इसको हम कट करें तो दोस्तों हमारा कट जाएगा हां सत्रहट है था होता है दोस्तों और सत्रह कलन्म सत्रह और बचा हमार uh 30brarा तो सट्रह दूनी 4 4 , han बारास हुआ गया अभी पांस और हमारा दोस्तों कट जाएगा ये तो पांच दूना दस पांच चौक बिस दो सो चालिस आ जाएगा अब दो सो चालिस ये डबल जीरो और हो जाएगा तो ये हमारा दोस्तों क्या निकलाया से पी निकलाया अब दोस्तों इस से पी में हमको कि 240 कर दें तो दोस्तों जब इसका multiply करेंगे तो हमारा आ जाएगा दोस्तों यहां पर 115 multiply 24 0 आगर इसका multiply कर दें चार पंचे 20 को आई जा जाएगा चार आ जाएगा दोस्तों ये और 2-5-0-10 और 2-3 हो जाएगा और यहाँ पर 2 आ जाएगा दोस्तों अब अगर दोस्तों इसको एड़ करें 0-6 और 4-3-7 हो जाएगा और 2 एक 0 और बढ़ाना है दोस्तों क्योंकि इसको हम छोड़ के रखे थे तो 27,600 इसका राइट एंसर हो जाएगा आपसन नंबर दोस्तों D हो जाएगा नेक्ट कुरिशन दोस्तों हमारा ये रहा इस कुरिशन में दिया गया है प्रकति के पास 100 प्रेमियों में से 20 लोग केवल जंगली भैस देखना चाहते हैं तो टोटल कितने हैं दोस्तों टोटल हैं दोस्तों 100 अब कहा गया है सो प्रेमियों में से 20 लोग जंगली भैस तो दोस्तों यहाँ पर हमने लिख लिया जंगली भैस बफाइलो लिख लिया तो दोस्तों कितने हैं 20 लोग के वल जंगली भैस देखना चाहते हैं तीस जंगली भैस और बाग जंगली बफाइलो प्लेस दोस्तों बाग कितने लोग देखना चाहते हैं ये जंगली भैस और बाग तीस लोग देखना चाहते हैं तीस जंगली भैस और बाग देखना चाहते हैं दोस्तों यहां पे हमने तीस लिख दिया अब आगे कहा गया है पंदरा तेंदुवा देखन चाहते हैं, पचीस के वल बाग देखना चाहते हैं, पचीस के वल बाग देखना चाहते हैं, पाँच जंगली, भैस, प्लस तेंदुगा दोनों देखना चाहते हैं, जंगली, भैस, यह नहीं, बाफाई लोग कह लिजी दोस्तों, जंगली, भैस, प्लस तेंदुगा, कितने लुक देखना चाहते हैं पांच लोग और सेस कीवल भालू देखना चाहते हैं तो अब दोस्तों इन सब को जोड़ करके हम 100 से घठा दें तो 25 35 35, 25 45 45, 400, 40, 30, 75 75, 25, 20, दोस्तों कितना हो जायगा 85, 75 तो पांच लोग जो होँगे वो भालू देखते के इच्छुक लोगों का अनुपाद चीता यानि की दोस्तों बाग तो बाग देखने वाले दोस्त कितने हैं यहां पे तो यहां पे 20-30 लोग यह बाग वाले हैं और बाग वाले 25 लोग यह हैं दोस्तों तो दोस्तों 25 और यह रहा करा कितने लोग के वल एक जानवर देखते हैं दोस्तों एक जानवर वले देख रहेते हैं तो दोस्तों एक जानवर हमारा यह जंगली वफयलो तो 20 यह दूदो हो गए 15, 20, 30, 35 हो गया 35, 45, 60 हो गया 65 65 लोग हो गया दोस्तों तो इसका आपसन नमबर क्या राइट हो जाएगा आपसन नमबर दोस्तों इसका भी राइट हो जाएगा 65 लोग के ओल एक जनवर देखते हैं नेश्ट कुश्चन दोस्तों हमारा ये रहा कितने लोग जंगली भैंस देखना चाहते हैं परम तो तिंदुवा नहीं देखना चाहते जंगली भैंस देखना चाहते हैं तिंदुवा नहीं तो दोस्तों जंगली भैंस यह 20 हो गया जंगली भैंस यहां भी है 30-50 हो गया और जंगली भैंस तो 55 लोग हमारे जंगली भैएस देखना चाहते हैं तो दोस्तों इस कापसर नंबर राइट हो जाएगा ड कि इस कापसर नंबर डि राइट हो जाएगा हमारा रहा कहा गया है कि सही अभिक्ति है तो दोस्ते सही काफस नमबर हमारा सी राइट हो जाएगा तो नेक्ट कोशन दोस्तों मारा देखते हैं यह रहा इसमें दिया गया 40 82 डिवाइड में हम 157 लगा दिया हो माइनस में 23 अब अगर दोस्तों इसको कट करें तो दोस्तों जहां पर कर दो यह हमारा कितनी टाइम में कटेगा हम पूए देखना है तो दोस्तों अगर हम ऐस्सक्तावन में 26 का मल्टिपल्य करें दोस्तों यह हमारा 26 टाइम में कट जाएगा तो अब दोस्तों के 26 से हम 13 को दो आपसे जाए पसे नमबर दोस्तों धोब Inspector हो जाएगा next question दोस्तों मारा ये रहा यहाँ पर दोस्तों 10A और 10B कमान दिया गया है हमको 10A-B कमान निकालना दोस्तों हम जानते हैं 10A-B का फार्मूला होता है 10A-10B बटे दोस्तों 1 प्लेश 10A 10B दोस्तों यहाँ पर 10A कमान दिया गया है 15 बटे 8 तो हमने यहाँ पे 15 बटे 8 लिख लिया और माइनस का 10B 10B कमान दोस्तों यहाँ पे दिया गया 7 बटे 24 हमने वो रख लिया और अब दोस्तों पूरे का बटे लगा दिया और यहाँ पे 1 प्लस 10A 10B तो 10A कमान दोस्तों 15 बटे 8 इन्टो 10 भी कमांड दिया गया 7 बटे 24 तो अब अगर दोस्तों इसको हम solve करें तो यह हमारा 3 पचे 15 हो जाएगा और 3 यह अठे 24 हो जाएगा दोस्तों तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम 24 हमारा LCM हो जाएगा तो 15 ती 45 हो जाएगा दोस्तों माइनस का यहाँ पे यहाँ पे आ जाएगा हमारा 7 आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पे हम पूरे कबटे लगा देंगे और यहाँ पे दोस्तों हमारा हो जाएगा 64 प्लस का 35 हो जाएगा दोस्तों पूरे कबटे हमारा यहां पर Cyan 64 हो जाएगा अब दोस्तों इसको क्या करेंगे? सिंप्लिफाई कर लेंगे 45 से अगर हम दोस्तों 7 कम कर देंगे तो दोस्तों यहां पर 38 बचेगा 38 बटे हमारा 24 और यहां पर Multiply54 हमारा उपर हो जाएगा और यहां पर इनको हम दोनों को add करेंगे तो 5, 4, 9 हो जाएगा दोस्तों और 6, 3, 9 हो जाएगा अब अगर दोस्तों इसको हम कट कर दें तो हमारा ये 4 से कट रहा तो 4, 24 हो जाएगा दोस्तों और 4, 954, 4, 24 हो जाएगा अभी और दोस्तों ये हमारा cancel हो रहा है तो ये दोस्तों हमारा 2 से 16 हो जाएगा अब दोस्तों अगर इनका मल्टिप्लाई कर दें तो 8 का मल्टिप्लाई जब 38 में करेंगे तो 6864 हो जाएगा 6 और 346 दोस्तों 246 दोस्तों 30 हो जाएगा अपान का हो जाएगा 3 का जब इसे मल्टिप्लाई करेंगा 2927 हो जाएगा दोस्तों 2929 हो जाएगा तो दोस्तो 304 बटे 297 आपसन नमबर इसका A राइट हो जाएगा नेस्ट कुश्चन दोस्तों मारा ये रहा दिया गया है मनोज अनुराज से दोगुना सच्छम मच हुआ रहा है मनोज हमने M से डिनोट कर लिया अनुराज यानि A से डिनोट कर लिया से दुगना सच्छम मनोज दुगना सच्छम किसे अनुराज से तथा हुए मिलकर एक कारे को 22 दिनों में स्वाप करते हैं दोनों अगर ये दोस्तों M और A मतलब मनोज और अनुराज मिलकर काम करते हैं तो ये किसी काम को बाइस दिन में खतम कर देते हैं बाइस दिनों में अनुराज अकेला उसी काम को कितने दिनों में करेगा दोस्तों इन दोनों की छमता है तीन तो जब एक दिन में तीन काम करते हैं तो बाइस दिन में टोटल काम कितना कर रहे होंगे दोस्तों 66 काम करें होंगे तो अब हम दोस्तों जानते हैं मनोज की यहां पी छमता है एक दिन में दो काम करने की और अमराज की छमता एक काम करने की तो अमराज का पूछा गया है दोस्तों तो टोटल काम हमारे पास 66 है अमराज की छमता एक है दोस्तों तो फाइनली हमा अमराज को कित आयत है आयत की लंबाई हमको नव पता है, और यहां पे पाँच पता है, तो इधर09 की हमको यह बाची को बिकड़ लंबाई निकालनी है है। झब दोस्तों बिकड़ की लंबाई निकालेंगे, तो हम जानते है क्या होता है। कंड़ का स्क्वाERS लंबादार काई स्क्वाइर तो यह हो जाएगा क्या सी प्लस का हम जोड़ेंगे 25 हो जाएगा तो अब दोनों को जोड़ेंगे तो दोस्तों 516 हो जाएगा आठ तो दस हो जाएगा इधर हमारा कंड का स्क्वाइर बराबर हो रहा है तो इधर कंड का स्क्वाइर जब आएगा तो अंडर रू जानते हैं कि दो संख्याओं का गुडन फल बराबर LCM into HCF यानि 97 और ये HCF अगो निकालना है दोस्तों तो ये HCF बराबर हो जाएगा दोस्तों 25 और ये 22 पटे 97 अब दोस्तों इन 97 से हमारा कहीं न कहीं ये 26 पुरा-पुरा कटेगा अब कितनी टाइम में कटेगा तो इस 7 में हम इन विकल्पों में से किस विकल्प की संख्या लेकर multiply करें इस 7 में कि 6 हमारा मिल जाए तो दोस्तों अगर हम तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर हम वो 6 लाना है 6 सते 42 हो जाएगा यह नहीं होगा दोस्तों अगर हम 7 सता 49, 9 सतीर साथ, 8 सतीर, 56 दोस्तों अगर हम यह 28 का multiply कर दें इसमें तो यह हमारा मैच कर जाएगा तो इसका आफसर नमबर दोस्तों क्या हो जाएगा यानि कि पूरा finally हमारा 28 टाइम में कटेगा तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा आफसर नमबर A हमारा इसका right answer हो जाएगा next question देखते हैं दोस्तों next question हमारा यह रहा इसकी value हमको निकालनी है दोस्तों यहाँ पर सारी value दी गई नहीं z, z कमान दोस्तों दिया गया है यहाँ पर कितना z कमान माइनस का 1 by 2 दिया गया है w, w कमान दोस्तों दिया गया है माइनस 2 और फिर 2 बटे इसको make मान सकते हैं दोस्तों और फिर यहाँ पर plus का x, x की वह दो दी गई है 3 अब दोस्तों माइनस एक बटे 2 और यह फिर माइनस का 1 बटे हमारा 2 बटे दोस्तों 1 बटे माइनस का 2 यह हो जाएगा माइनस मैं इस हमारा cancel हो जाएगा plus का हमारा 12 बटे यह यह 1 बटे 4 बटे 3 बटे 1 तो 2 सा 38 बटे 1 अब इसको अब हम हल कर देंगे तो दोस्तों हमारा 4 L.C.M. आ यहाँ पर हो जाएगा हमारा 1 प्लस 12 तो finally आ जाएगा 13 बटे हमारा 4 तो इसका अगर हम सही बटे में निकालें दोस्तों 4 तो 12 तो 3 सही 1 बटे हमारा 4 इसका right answer हो जाएगा आपसर नमबर दोस्तों ए मैच कर रहा है हमारा next question दोस्तों हमारा ये रहा इसकी value हमको निकालनी है दोस्तों हम जानते हैं तो दोस्तों पर हम ये एक table ड्रा कर लें और यहां से अगर हम देखें तो sign ये होता है लंब बटे कर्ण तो कर्ण की value दी गई है 5 लंब की value दी गई है 4 तो दोस्तों अब हमको पता है आधार की value निकालने के लिए क्या करेंगे 25 से हम 16 माइनस करेंगे तो 9 आ जाएगा 9 में 3 बन जाएगा दोस्तों हमको निकालना है Sip X की value तो हम जानते हैं दोस्तों ये लाल बटे कका तो दोस्तों यहाँ पे Sip मुझा गया है तो कास का आधार बटे कर्ण कास का ही उल्टा से खोता तो कर्ण बटे आधार बन जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे कर्ण बटे आधार तो कर्ण दोस्तों हमारा कितना है 5 और आधार कितना दिया गया है दोस्तों 3 तो यह आ गया हमारा सेक एक्स कमान अब हम दोस्तों ऐसे ही साइन एक्स कमान निकाल लें साइन एक्स का दोस्तों जानते हैं लंब बटे कर्ण होता है तो लंब दोस्तों को कितना दिया गया है यहाँ पे चार और कर्ण दिया गया पांच तो फाइनले दोस्तों आ गया लिए जाएगा 25 बटे 12 तो आपसन नमबर दोस्तों से क्या राइट हो रहा है डी राइट हो रहा है नेक्ट कुछन दोस्तों मारा यह रहा कहा गया है एक डाटा सिट का प्रसरण एक सिकी सा तो डाटा का मानक विचलन ग्याद कीजिए दोस्तों पिछले पेपरों में हमने हल किया है मानक विचलन हमको निकालना है तो मानक विचलन बराबर फार्मूला होता है मानक विचलन का स्क्वेर बराबर दोस्तों होता है प्रसरण अब दोस्तों सब कुछ हमको पता है तो अगर हम यहां पे मानक विचलन निकालें मानक विचलन यहां पे द 120 अंडरूद 120 को हुल करेंगे तो दोस्तो हमारा फाइनली आ जाएगा 11 तो आपसन नंबर दोस्तो इसका भी राइट हो जाएगा नेश्ट कुशन दोस्तो हमारा ये रहा बहुत ही सिंपल है कुशन दोस्तो दोस्तो इस कुशन में दिया गया है पांच की पावर हम दो लिख सकते हैं अग उपर होल पावर तीन में दो लिखा 2 से 2 कैंसल हो जाएगा पांच की पावर तीन दोस्तो glauben कितना हो जाएगा 125 अफसन नंबर हमारा इसका सी राइट हो जाएगा चंदन क्रमसा 3 km 2 गंटा 4 km 2 गंटा 8 km 2 गंटा से बराबर दूरी तैंग करता है तब कुल 42.5 मिनट का समय लेता है कुल दूरी किलो मीटर में ग्याद कीजिए तो टोटल दूरी दोस्तों हमको निकालना है तो चंद कोशन दिया गया जो तो टोटल दूरी एक्स होगे तो एक्स बटे तीन हो जाएगा उतनी ही दूरी फिर हमारा 4K स्पीड से उतनी ही दूरी हमारा 8K स्पीड से तैंग करता है तोटल उसको समय लगता है 42.5 मिनट तो दोस्तों हमने पॉइंट टाय नीचे 10 बढ़ गया यह मिनट में था इसको घंटे में करने के लिए हमने 60 के भाग दे दिया क्योंकि यह सव आफ थर घंटे में दिए गये हैं अब अगर दोस्तों इसको हम सॉल करें तो यहाँ पर हमारा 24 LCM आजाएगा तो 8X आजाएगा 6X आजाएगा 3X आजाएगा दोस्तों अब यहाँ पर हमारा दोस्तों ये अगर हम इसको कट करें तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा पचीस से गर हम इसको कट कर दें तो आ जाएगा पचीस हिकननम पचीस हो जाएगा दोस्तों और यहां पे हमारा पचीस, पांटीस, तश्चालिए तो सत्रा बचा तो पचीश सते एक सो पचत्तर बटे हमने कर दिया दोस्तों इसको हम पचीश से कट करेंगे तो पचीश दूना पचास हो गया और पचीश चोपो सब हो गया दोस्तों तो फाइनली आगे हमारा सत्रा बटे 24 तो 24 से 24 हमारा cancel हो गया और यहां प्राज आएगा हमारा च्छे टीन नाओ 800 चोगरा तीन 17 तो 17 बराबर 17 एक्स बराबर दोस्तों 17 हो गया तो एक्स बराबर एक आगया तो हमारी final दूरी कितनी आगई दोस्तों एक किलो मिटर नेस्ट कृष्ण दोस्तों मारा ये रहा देवेस नो 4500 रुपय 4% चक्रबत व्याज की वार्षिक दरसे उधार लिया दो वर्षों के बाद चक्रबत व्याज क्या होगा यदि व्याज वार्षिक चक्रबत धित हो तो समय दिया गया दोस्तों यहाँ पर दो वर्ष का दो वर्ष के में टेबल ड्रा कर लिया और यहाँ पर 4500 का अगर दोस्तों हम वार्षिक देने के लिए कहाँ 4500 का हम 4% निकालें पहले एक वर्ष के लिए तो दोस्तों 4590 454 को हो जाएगा हमारा 180 यहाँ पर 180 यहाँ पर अब 180 के 4% जब दोस्तों निकालेंगे तो ये 0 ये 0 कर जाएगा अठार चौक बहत्तर तो ये 7.2 आ गया है दोस्तों हमारा अब पूछा क्या गया है चक्रुगर ब्याज पूछा गया है तो 360 हो जाएगा अब प्लस का 7.2 तो दोस्तों अब इसको हम सब जब अड़ करेंगे 7.2 था हमारा तो 367.2 हमारा इसका राइट एंसर हो जाएगा तो option number 10 का राइट हो जाएगा दोस्तों next question दोस्तों हमारा ये रहा नीचे दियेगी संख्याँ में से निमलिखित में से कौन सा आरोही क्रम में है आरोही क्रम निकालने के लिए दोस्तों मैंने एक SPECIALY VIDEiction बनाई है आप जाके उसको देख सकते हैं प्लेलिश्ट में होगा तो दोस्तों इसका सबसे में देंगे दोस्तों तो 0.5 आ जाएगा अब हम 4 का भाग जब 1 में देंगे दोस्तों तो यहां पर आ जाएगा हमारा तो 0.25 आ जाएगा अब हम 3 का जब divide 2 में देंगे दोस्तों तो 0.5 हमारा आ जाएगा 6 और हो जाएगा दोस्टों 0.66 आता रहेगा तो अब दोस्तों यहां पर ROH क्रम में रखना तो सबसे चोटे से बड़े के उरस चलेगा तो सबसे चोटा दोस्तों हमारा क्या है 0.25 यानि कि 1 by 5 1 by 5 उस से चोटा दोस्ट उमारा क्या है 0.5 यानि कि 1 by 3 फिर two by five तो आपसन नमर दो से इसका c right हो जाएगा अगला question दोस्त हमारा ये रहा दिया गया है एक chart दिया गया है और कहा गया है इस chart में सबका percentage दिया गया है और पूंचा गया है कि srk को पसंद करने वालों की तुलना में sq को पसंद करने वालों का अनुपाद तो दोस्तों यहाँ पे srk तो srk को पसंद करने कितने percent करते हैं दोस्तों 25 और फिर sq को पसंद करने वालों कितने हैं दोस्तों यहाँ पे 30 परशंट तो इनका अनुपाद पूंचा गया है तो 55 तो 35 तो finally 55 तो आपसन नमर इसका भी right हो जाएगा next question दोस्तों हमारा ये रहा same question है बस question में थोड़ा सा different किया गया है यदि परिवार में 40 लोग हैं तो AK को पसंद करने वाले VD को पसंद करने वालों के बीच अंतर गयात कीजिए अब दोस्तों परिवार में total लोग कितने हैं 40 हैं तो कहा गया AK को पसंद करने वाले तो दोस्तों AK को पसंद करने वाले कितने पंद्रा पर्शेंट हैं वीडी को पसंद करने वालों तो वीडी को पसंद करने वाले दोस्त कितने हैं यहां पे दस हैं तो कह रहां इनका अंतर ग्याद किजिए तो 288 5 4 अपान का हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे यह 4 5 8 multiply 9 यह भी दोनों बटे में आ जाएंगे अब अगर दोस्तों इसको हम cut करें तो दोस्तों यह हमारा 9 अगर इसको हम cut कर दें तो 9 तरिक 27 9218 0 964 अब दोस्तों हम इस 8 में किस संख्या का multiply करें कि 1 का place value हमारा 6 बन जाए तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे 7 का multiply कर दें तो 786 बन जाएगा लेकिन दोस्तों अब 2 आपसोनों में 7 और 7 दिया गया है तो यह तो हो नहीं सकता क्योंकि अगर 566 किसमें multiply कराएंगे तो कहीं न कहीं इससे बहुत बड़ी संख्या जाएगी तो इसका आपसार नमबर का दोस्तों से राइट हो जाएगा तो यह हमारा कितने टाइम में कट जाएगा 7 टाइम में कट जाएगा दोस्तों तो I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर दोस्तों आपको ये हमारे दोरा किया जा रहा प्रियास पसंद आ रहा हूँ तो दोस्तों आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा ज़्याद अपने दोस्तों में सेर करिएगा और दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर बलगंटी जरूर दबालीजीगा दोस्तों अगर आपको और भी कोई क्यूरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आप और किसी भी चीज में वीडियो चाहिए किसी भी चैप्टर पे तो मुझे कमेंट करके बताईएगा आपको उस चैप्टर की वीडियो पहले प्रवाइड करा दूँगा आज के लिए इतना ही दोस्तों धन्या